हेलो, नमस्ते, मेरा नाम भागी रती है, मैं गोवा राज्जी के सबसे बड़े शहर वासकोडिगामा में रहती हूँ गोवा का नाम सुनते ही आपके दिमाग में समुद्री किनारा, उन्मुक्त जीवन शैली, पार्टीज, काजू से बनी फैनी और कई चीजे याद आती होंगी आज इद की चुट्टी थी, तो मुझे लगा कहीं घूमा जाए, आज मैं जा रही हूँ थ्री किंग्स चर्च बारिश के मौसम में चारो तरफ हर्याली ही हर्याली हो जाती है, द्रश्य देखने लाइक होता है थ्री किंग्स चर्च निकरतम रेलवे स्टेशन वासको डगामा से 15 किलोमीटर की दूरी पर दक्षण गोवा में इस्तेत है इस जगे पर हमें कोई फीस नहीं लगती और यहां जाने का समय सुबह 8 बजे से शाम के 6 बजे तक होता है अगर आप गोवा आने का प्लान कर रहे हैं तो गोवा जाने का सबसे वहतरीन समय अक्टुबर से मार सक्का होता है इस मौसम में यहां काफी परियटक आते हैं जून से सितंबर तक यहां काफी वर्षा होती है यहां भैतरीन रिजॉर्ट्स भी हैं लोग आ गए हम थ्री किंग्स चर्च के गेट में यह चर्च का इंट्रेंस है यहां से हम सीडी चड़कर चर्च में पहुचेंगे चर्च का नाम आते ही आपको ऐसे स्थान का ख्याल आता होगा जहां इश्वर का वास होता है जहां मिलकर लोग प्रातना करते हैं और प्रभु को याद करते हैं और हरीबरी वादियां कितना सुहाना द्रश्य है यह है थ्री किंग्स चर्च आज बच्चों ने काफी इंजोई किया लेकिन दिन भर बारिश होने की बज़े से हम ज़्यादा घूम नहीं पाए दोस्तों यहां मेरा पहला वीडियो है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक कीजिए और गुआ की प्राकर्तिक सुन्दर्ता को देखने के लिए सब्सक्राइब चरूदी झाल. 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 कि अज़े लिए भीडियो को देखने के लंड़ भी खरुदावे के लिए लिए. झाल झाल झाल